जो सफ़र की शुरुआत करते हैं वे मंजिल भी पा लेते हैं, बस चलने के लिए हौसला रखना ज़रूरी होता है। दर्शकों नमस्कार, उद्योग जगत इस कार्यक्रम में आज आपके साथ मैं हूं शशांक खरे। दर्शकों, मंजिल को पाने के लिए चलने की ज़रूरत होती है और चलने के लिए पहला कदम उठाना ज़रूरी होता है। जो व्यक्ति दमखम के साथ पहला कदम उठाता है उसके लिए मंजिल आसान हो जाती है। दर्शकों, हम आपको बता दें कि आशावाद के बल पर प्रतिभाएं आसमान को छूकर अपना मुकद्दर लिखती हैं और औरों के लिए भी नज़ीर पेश करती हैं। उद्योग जगत इस कार्यक्रम में आज हम ऐसी प्रतिभा से आपको मुखातिब करने जा रहे हैं जिनमें प्रतिभा तो है ही, हौसला भी है। जी हाँ, हम बातें कर रहे हैं बिलासपुर की प्रतिभा सागर की। प्रतिभा सागर ऐसी प्रतिभा हैं जो न केवल उद्योग जगत में अपना नाम कमा रही हैं, अपने मुकद्दर को संवार रही हैं, बल्कि अपने साथ 15 से 20 और भी महिलाएं हैं उन्हें भी रोजगार प्रदान कर रही हैं। आपकी संस्था का नाम है भारती प्रतिभा आरती महिला स्व सहायता समूह, और इस समूह के माध्यम से वो खुद एक ऐसा माध्यम, एक ऐसा रोजगार का अवसर ढूंढ कर आगे बढ़ रही हैं जो महिला जगत के लिए एक नज़ीर है, एक मिसाल है।
प्रतिभा।
तो सबसे पहले हम प्रतिभा जी आपका स्वागत करते हैं स्टूडियो में। नमस्कार।
नमस्कार, नमस्कार सर, मैं प्रतिभा सागर बिलासपुर छत्तीसगढ़ से आई हूँ।
जी। जी, स्वागत है आपका।
और आज मैं दूरदर्शन में मुझे यहाँ जो कार्यक्रम वो शुभ अवसर मिला, उन सभी श्रोतागण को जब आज जो मेरे प्रोग्राम देख रहे हैं उनको सभी को मैं कोटि कोटि प्रणाम करती हूँ।
क्या बात है। तो गर्मजोशी के साथ आपका स्वागत हम भी कर रहे हैं स्टूडियो में। आ, प्रतिभा जी, जैसा कि उद्योग जगत कार्यक्रम है, इसमें उद्यमियों से साक्षात्कार लिया जाता है ताकि अधिक से अधिक लोग उद्यम की ओर प्रेरित हों और आप में जो कौशल है, जो कार्यकुशलता है, जो प्रतिभा है, उसको हम दर्शकों तक पहुंचाना चाहते हैं और उम्मीद है कि दर्शक इस कार्यक्रम को देखकर आ, आपके पद चिन्हों पर चलने का प्रयास भी करेंगे और ख़ास करके महिलाओं के संदर्भ में।
जी जी। हम्म। जी जी। जी जी।
तो प्रतिभा जी, सबसे पहला तो ये है कि आपके मन में ये विचार कैसे आया महिला स्व सहायता समूह बनाने का?
जी। सर्वप्रथम तो ये है कि मैं एक समय ऐसा गुजरा मेरे साथ कि मैं बहुत पारिवारिक जीवन से भी मेरे को सुख नहीं था, बहुत बुरी परिस्थिति थी।
जी। जी। हम्म हम्म।
कहते हैं ना कि पेट की जो अग्नि होती है उसको शांत करने के लिए इंसान या गलत राह पकड़ता है या अच्छाई की राह पकड़ लेता है।
जी।
तो बस इसी तरह मेरे स्वर्गीय श्री गेंदराम सागर जी जो नेशनल अवार्डेड टीचर रहे, चौमुखी प्रतिभा के धनी रहे, हमेशा मैंने उनको गुरु के रूप में माना, वही मेरे सर्वप्रथम गुरु रहे और हमेशा उनकी सीख मैंने याद रखा। हर बुरे हालात में बेटा लड़ना सीखो, जीना सीखो, अपने आप को जागृत करो, कभी भी हो किसी भी हालत में हो, हिम्मत नहीं हारना, बिल्कुल आगे बढ़ते रहना।
जी। जी। जी, जी।
तो वही मेरे को वो पेट की अग्नि, मुझे पारिवारिक जीवन से भी सुख नहीं था, उसके बावजूद भी मैंने अपने आप को हारने नहीं दिया।
हुँ, हुँ। जी। जी।
मैं एक सिकलिंग पेशेंट हूँ और थायराइड प्रॉब्लम भी है मुझे, शारीरिक रूप से भी मैं एक विकलांग की तरह ही हूँ, प्लस एक तलाकशुदा भी हूँ।
हुँ, हुँ।
फिर भी मैं अपने साथ में हमेशा अच्छा सोचा कि मैंने हर उन महिलाओं को क्यों ना मैं कुछ कुछ सिखाऊं, कुछ बनाऊं, मेरे मन में वो जिज्ञासा पलने लगी।
क्या बात! जी, जी।
फिर मैंने कभी गलत राह नहीं पकड़ा और हमेशा बुज़ुर्गों की संगति किया, कुछ सीखने को मिला।
हुँ, हुँ। जी।
मैं एक गांव गई हुई थी, वहाँ जब मैंने जाकर देखा कि वहाँ एक मोर मौरी बनी हुई थी, जो गांव में अक्सर छीन की मौरी बनाया करते हैं, मोर बनाते थे पहले के समय पे, छीन के पत्तों से, शीशा से, कौड़ी से ऐसा सजाया करते थे।
जी। जी, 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 जी। हुँ, छीन के पत्ते से बनता है। हुँ। जी, जी, जी। हुँ।
तो मैंने वो वहाँ उसको देख कर आया, मुझे बहुत ही अच्छा लगा। मैं आने के बाद फिर देखकर मैं उसको, फिर मैंने कहा कि इसमें तो कुछ नहीं रखा है, मैं तो उसको बना के दिखाऊंगी, अपने आप में मेरे को विश्वास हो गया।
जी, जी।
फिर मैंने बनाया, सबसे प्रथम शुरुआत मैं छीन की मोर मौरी से किया।
हुँ, हुँ। हुँ। हुँ, हुँ, हुँ।
उसके बाद मैंने पगड़ी बनाना सीखा, सिंपल पगड़ी, आपसे अब मुझे किसी ने नहीं सिखाया, ये कुदरती मुझे ऊपर वाले की आशीष से मिली है।
जी। हुँ, हुँ। अच्छा, अच्छा।
बस मैंने हिम्मत नहीं हारा, अपने पिताजी की बातों को हमेशा सीख के तौर पे हमेशा सदैव आज तक चल रही हूँ।
वाह! क्या बात है।
उनके जो भी मार्गदर्शन जो मुझे उनसे मिला, यहाँ तक कविता रचना वो गाते थे, लिखते थे, जो भी, वो भी मुझे मिला।
हुँ, हुँ। जी।
पर मैं अपने ये सब मैं सीखने के बाद, आगे बढ़ने के बाद भी कभी पीछे नहीं हटी।
हुँ।
और जितने भी हमारे हमारे मन में जो जिज्ञासा और आते चली गई कि मुझे ये करना है, वो करना है। ऐसी विकलांग बच्चे जो हैं, लड़के लड़कियां हैं, महिलाएं तलाकशुदा हैं, उनको मुझे आगे बढ़ाना है। पहले मैं अकेले कार्य किया, किया करती थी।
हुँ, हुँ, हुँ।
करने के बाद फिर मुझे फिर आगे फिर एक क्या हमारे गुरुजी थे, उनसे हमारी मुलाकात हुई, मिर्ज़ा हनीफ बेग सर। उन्होंने कहा कि बेटा तुम ये काम करते हो, इसको एक समूह के रूप में गठित करो। तो मैंने अपना प्रथम स्व सहायता समूह के रूप में 2007 में गठित किया, जिसका नाम रखा प्रतिभा आरती महिला स्व सहायता समूह।
हुँ, हुँ। अच्छा। ये हो गए 13-14 साल हो गए।
हाँ, और मेरे प्रेरणा गुरु एक और रहे जो कि मंसूर अली खान हैं।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
उन्होंने मुझे, वो भी मेरे को हिम्मत देते थे कभी भी, क्योंकि एक तलाकशुदा महिला के साथ जो गुज़रते हैं, वो वही महिला समझ सकती है।
जी। हम्म हम्म। जी जी।
अगर वो अच्छाई की राह पे चल रही है, फिर भी लोग उसको चलने नहीं देते, उसकी मंज़िल तक उसको पहुँचने नहीं देते।
हम्म हम्म। जी जी।
तरह-तरह से उसको अपमानित करते हैं कि ऐसा हो गया, वैसा हो गया, समाज, दुनिया, तो ये सब सारी बातों को एक तरफ हट हटाते हुए हमारे भाई साहब हमें हमेशा प्रेरित करते थे, हिम्मत देते थे, हौसला बढ़ाते थे कि आपको आगे बढ़ना है।
हम्म हम्म हम्म। वाह क्या बात है। तूफानों में दिए जलाने हैं।
फिर मैंने बिल्कुल बेधड़क पहले यहाँ शहर में आने के बाद ग्रामीण क्षेत्र छोड़ी मैं, शहर में आई, मैंने प्रथम पगड़ी बनाना शुरू किया, जो बाबा लोगों के उसमें दरगाह में चढ़ाए जाते हैं, इस्लामी पगड़ी बनाने लगी और बनाकर मैं वहाँ सबको वितरण करने लगी, जिसको जो आवश्यकता होती थी अपने इच्छा अनुसार से वो पगड़ियाँ बनाकर मैं उनको देती थी।
जी। जी जी जी। जी जी। हम्म हम्म। हम्म। अच्छा तो तो आप पगड़ी जो बनाती हैं, साथ में पगड़ी लाई भी हैं, तो हमारे दर्शकों को ज़रा दिखाना चाहेंगे।
जी हाँ। बिल्कुल, बिल्कुल। हाँ। ये है भगवान की पगड़ी, छोटे रूप में मैंने बनाया है, इस टाइप की।
अच्छा। जी जी जी। भगवान कृष्ण के लिए।
हाँ, बाल गोपाल के लिए।
अच्छा अच्छा। अच्छा अच्छा।
और ये छोटी-छोटी पगड़ियाँ हैं, ये सब मैंने बनाए हैं अपने हाथों से।
हम्म। जी जी। हम्म। हाँ जी जी।
ये छोटी-छोटी पगड़ियाँ भी हैं भगवान की।
हम्म हम्म हम्म।
ये सब मैं बनाती हूँ और साथ में अपनी महिलाएँ जो हैं स्व सहायता समूह मैंने गठित किया, उन महिलाओं को भी ये सिखाती हूँ पगड़ी बनाना।
हम्म हम्म हम्म। अच्छा, ये पगड़ी जो है, और वो बता रही थी कि आप अलग-अलग अ, समाज के लोग पगड़ी पहनते हैं तो वो भी बनाती हैं करके।
हाँ, बिल्कुल।
यानी आपका पगड़ी का जो कारोबार है वो मुख्य रूप से हाईलाइट होता है, है ना?
हुँ। बिल्कुल।
और आप जिन महिलाओं को जोड़ के रखी हैं वो भी पगड़ी को बहुत अच्छी ढंग से, अच्छे तरीके से बनाना जानती हैं।
हुँ। जी हाँ, जी हाँ। जी।
अच्छा अच्छा। तो अच्छा, दूसरा ये पूछ रहे थे कि ये तो पगड़ी की बात हो गई, आ, उसके अलावा प्रतिभा जी और ऐसी कौन-कौन सी चीज़ हैं जो बनाती हैं आप पगड़ी के अलावा, हमारे दर्शकों को बताएंगी?
जी, जी। कशीदाकारी का काम है और हमारा ये छत्तीसगढ़ में सबसे प्रिय चलता है वो है रौताही के समय।
जी। हम्म हम्म। हम्म हम्म हम्म।
इसको बाजूबंद बोलते हैं और इसी में मैं वो रौताही पगड़ी बनाती हूँ और उनका बाजूबंद रहता है, कमर पट्टा रहता है, घुंघरू होते हैं और जो उनके धोती कुर्ते होते हैं वो भी हम उसको सजाते हैं और सजा कर फिर ये करते हैं और ये हमारे मुख्य छत्तीसगढ़ में ये सबसे ज़्यादा चलती है।
हम्म हम्म। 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 अच्छा। हम्म। और ख़ास तौर पे ये दिवाली के समय जब यादव भाई लोग नाचने निकलते हैं तो ये सब पहना हुआ देखा जाता है।
बिल्कुल, बिल्कुल। हाँ, हाँ। जी, जी, जी।
तो इसमें जैसे आप बनाती हैं तो आपके जो समूह वाले हैं इनको कोई विशेष ट्रेनिंग दी जाती है?
हाँ सर।
अच्छा, तो कैसे ट्रेनिंग कैसे उसका प्रबंध कैसे करती हैं, मैनेज कैसे करती हैं?
हम उनका मैनेज सर अगर कुछ महिलाएँ ऐसी होती हैं जिनके घर में इजाज़त नहीं देते कि नहीं आप वहाँ जाके वो एक एक स्थान है, वहाँ जाकर आप मत करिए।
हुँ।
अगर आपको वहाँ घर पे सुविधा मिल रही है, तो बिल्कुल आप सीख सकती हैं।
हुँ, हुँ। अच्छा।
तो अगर घर में कोई पाबंदी लगाते हैं, उसके बावजूद भी मैं वही करती हूँ, घर में भी जाकर उनको सिखाने लग जाती हूँ।
वाह! क्या बात! हुँ।
मेरा कहना है कि आपके घरवाले भी खुश, आप भी खुश और आय का इनकम आपको भी बनता रहे, आपके आशीष से हम भी बढ़ते रहें और कारोबार बढ़ाते रहें।
हुँ। <laughs> क्या क्या बात है! जहाँ चाह है वहाँ राह है। है ना?
बिल्कुल सर।
आप लोगों के लिए राहें खोल देती हैं। अच्छा उसके अलावा भी आप कुछ शो पीस लाई हुई हैं, तो हमारे दर्शकों को बताएँगी कि वो किस तरह से बनाती हैं और कैसे उसको अ, वो करती हैं विक्रय के लिए, है ना?
जी हाँ। हुँ। जी, जी।
और क्या-क्या लाई हैं आप?
सर ये ये टेबल में करते हैं, पेन वगैरह है, फ्लावर वगैरह है, अपन इसको रख सकते हैं।
हुँ। हुँ। अच्छा।
और ये घर में जितने भी रिजेक्ट सामान होते हैं, जैसे अपने घर पे जैसे सीडी हो गया, बॉटल हो गया है और पुराने गिलास हो गया, उसको भी हम इसको सजा कर बहुत अच्छे तरीके से इस तरह से मैंने सजाया है।
जी। हाँ, हाँ। जी, जी। जी, जी। हुँ, हुँ। हुँ, बहुत खूबसूरत लग रहा है।
और ये मैरून कलर और रिबन और ये जो इसमें बनाकर माइक्रम धागे से, लेस से पूरी तरीके से सजाया है और ये अपना बन गया टेबल क्लॉथ, टेबल पे रखने इसमें आप फ्लावर रख सकते हैं, पेन रख सकते हैं।
जी। हुँ, हुँ। जी, जी। हुँ, हुँ। वाह! क्या बात है। इसमें वाह, वाह! क्या बात है। इसमें नक्काशी तो ज़बरदस्त लग रही है और जिस ढंग से आपने इसको बनाया है, बड़ा ही आकर्षक लग रहा है।
जी, जी, शुक्रिया। हाँ।
अ, इसके अलावा और क्या शो पीस बनाती हैं? जैसे ये कोई चीज़ दिख रही है अ, क्या है ये?
जी हाँ, जी हाँ।
ये जो है?
हाँ, हाँ, ये भी है।
हुँ।
ये अपना टोकनी है, या आप फ्रेश टोकनी ले लीजिए।
अच्छा। जी।
ये है टोकनी छोटी, जिसको बोलते हैं छत्तीसगढ़ी में चुरकी।
हुँ। हुँ। अच्छा, अच्छा।
<laughs> बाँस से बनी हुई चीज़ें।
बाँस की बनी चीज़ है। हाँ, हाँ।
तो ये बाँस से बनी हुई चीज़ों में भी मैंने इस तरह से पॉम-पॉम बनाया है वूलन के और इस तरह से लड़ी मोतियों से और ये सब बना के मैंने तैयार किया है।
वाह, वाह! क्या बात! हुँ, हुँ। हुँ, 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 हुँ।
इसको आप पूजा कक्ष में भी रखते हैं क्योंकि अक्सर हमने देखा है कि हमारे भगवान के जो मंदिर होते हैं, उसको छावनी कहते हैं अपन।
जी, जी। हुँ, हुँ, हुँ। हाँ, हाँ। बिल्कुल, बिल्कुल, सही कहा आपने।
क्योंकि मैं आधा छत्तीसगढ़ी और हिंदी में भी बात कर रही हूँ क्योंकि मैं अपने को क्या है जब से राजभाषा ये अपना हुआ छत्तीसगढ़ का स्थापना दिवस, तब से मैं कर रही हूँ।
नहीं, कोई दिक्कत जी, जी। नहीं, बात करिए, कोई दिक्कत नहीं। जी, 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 जी।
तो मैं वो ऐसे बीच-बीच में बोलती हूँ उसे अन्यथा ना लें और बहुत खुशी होगा मुझे कि मुझे और उत्साह मिलेगी।
नहीं, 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 नहीं। नहीं, नहीं, स कोई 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 बात नहीं कोई बात
तो इसको वही है टुकनी से छोटी-छोटी टुकनी आती है और पूजा कक्ष में जो अपन रखते हैं भगवान के सिंहासन के नीचे तो ये छत्र के रूप में भी काम आ जाते हैं और इसको सजाते हुए मंदिरों में भी, घर पे भी आप सजा सकते हैं।
जी, जी। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ, हुँ। बिल्कुल, बिल्कुल, झूमर जैसे भी लग रहा है।
बिल्कुल।
बिल्कुल सही कहा आपने और एक और चीज़ रखी हुई है अ, यहाँ पे जो चमकती हुई हाँ, ये क्या चीज़ है?
जी, जी। जी हाँ।
ये भी है, घर में जैसे वो प्लास्टिक का अपन कुकर का जो रबड़ होता है, उस जो रिजेक्ट हो जाते हैं उसको अपन इस तरह से सजाते हैं और ये भी एक झूमर ही है।
हुँ, हुँ, हुँ। हुँ, हुँ, हुँ। अच्छा, अच्छा।
इसमें अपन ये तोता लगा देते हैं, है ना?
क्या बात है! हाँ।
एलिफेंट आते हैं जो अपन रुई से बना के और उसको कपड़े से करते हैं, इस तरह से फर टाइप का ये बना के अपन इसको ये करते हैं।
हुँ, हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। ये तो बहुत ही आकर्षक लग रहा है।
और इसी तरीके से कौड़ी वर्क अपन पूरा करते हैं जो बंधन मार बोलते हैं, तोरण, वो पूरी एरिया की कंप्लीट तैयार होती है दरवाजे के लिए, वो भी अपन बनाते हैं।
जी। अच्छा। जी, जी, जी। हुँ, हुँ, हुँ। जी, और एक चीज़ और ये रखी हुई है, ये है और एक चीज़ ये है, ये क्या चीज़ है?
जी हाँ। हाँ, ये भगवान की पगड़ी है, छोटी-छोटी।
अच्छा, अच्छा, छोटी पगड़ी।
हम्म, बाल गोपाल जी के लिए इस टाइप की पगड़ी है,
बाल कृष्ण जी, जी। हुँ, हुँ।
जो लोगों को बेहद पसंद आती है और सब टाइप की पगड़ी बनाते हैं, भगवान जी से लेके बड़ी मूर्तियों का भी बनाते हैं और शादी ब्याह में भी दूल्हे की पगड़ी बनाते हैं, समधी पगड़ी बनाते हैं, बच्चों के लिए पगड़ी बनाते हैं, यानी कि जो जैसा चाहता है अपन उस टाइप से पगड़ी बनाकर उनको देते हैं।
अच्छा, अच्छा। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ, हुँ। हुँ, हुँ, हुँ। वाह! क्या बात है। अच्छा मैडम एक चीज़ और पूछ रहे थे कि ये सारे रॉ मटेरियल आपके पास कहाँ से आते हैं?
जी जी। सर ये रॉ मटेरियल तो मैं ग्रामीण क्षेत्र में जाती हूँ, वहाँ देखती हूँ कि बहुत सारे ऐसा लगता है ना कूड़े करकट में डाल देते हैं, बिल्कुल जैसे कि पैरा हो गया, अपना अपन बोलते हैं उसको सुतली, वो फेंकाया पड़ा रहता है,
हुँ। वेस्टेज हैं। हुँ, अनुपयोगी हैं। जी। जी, जी। हुँ, हुँ, हुँ। हुँ, हुँ, हुँ।
भसकटैया का झाड़ होता है, पत्ते होते हैं और एक जहरीले जो होते हैं ना शंकर जी के शिवलिंग में चढ़ाया जाए धतूरा, तो ये सब मैं देखते रहती हूँ ना, तो बस उसी में मैं खो जाती हूँ कि अगर मैं इसको एक नया रूप दूँ,
हाँ, भसकटिया, हाँ। हुँ, हुँ। धतूरा धतूरा। जी। वाह! क्या बात है।
कल्पना में खो जाती हूँ और कल्पना जब देखती हूँ, जो सोचती हूँ, तो मैं उसको साकार भी करती हूँ।
हुँ, हुँ। क्या बात है।
फिर उसको मैं तोड़कर कटिंग करके बहुत सावधानी पूर्वक लेके आती हूँ क्योंकि वो जहरीले चीज़ भी है ना बच्चों के हाथ लगे और इसलिए मैं सुरक्षा बिल्कुल अपने हाथ में पहनती हूँ ग्लव्स वगैरह और पहन के वैसे कटीली चीज़ों का मैंने उसको कलर करती हूँ और कलर करके बाँस के जितने वो जो खरहटा झाड़ू होते हैं ना, उसको भी फेंक देते हैं।
हुँ, हुँ। वाह, वाह! क्या बात। हाँ, हाँ। जी, जी। हुँ, हुँ, हुँ।
छोटा हो गया जिसको कहते हैं ठुठुआ हो गया तो फेंक देला, का करे बर है, फेंक देला मेल दे घुरवा में ऐसे बोलते तो हम ओला नहीं मेलन, ओला उठा के ले आथन और ला के बढ़िया से ओला रंगा चंगा के रिंगी चिंगी बढ़िया करके अब्बड़ सुघर ओला सजा देथन और सजा के ओला अपन स्टॉल में रख देथन।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ, हुँ। जी, जी, जी। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। वाह, वाह! क्या बात है।
जोन मंत्री मिनिस्टर भी आही तिहु देखी तिहु कही वाह का चीज़ है, अब्बड़ बढ़िया दिखत है।
हुँ। हुँ, हुँ। हाँ, हाँ, हाँ। जी, जी।
ओला देख के ओकरो मन गदगद हो जाही और वो मतलब खुशी मिलते भारी कि बिल्कुल है नहीं कि हमला नहीं कि ये ये जेकर कोई मोल नहीं है, गाँव में कचरा कूटा में फेंका देते हैं नाराज़।
हुँ, हुँ, हुँ। क्या बात है। हम्म हम्म।
कहते ना घुरवा के दिन एक दिन सवर जाते।
वाह वाह, क्या बात है।
तो इसने ही जी हमार के वो है।
यानी आपके अपने सुंदर विचार से इतना बढ़िया आकर्षक वस्तु बनाती हैं, देखने के लायक चीज़ बनाती हैं, तो आपके विचार है और जो परिकल्पना है, एक प्रकार से उसे सत्यम शिवम सुंदरम कहा जाए कि आप उसको इतनी खूबसूरती के साथ ढाल देती हैं, है ना?
हम्म। जी हाँ। हाँ।
अच्छा, दूसरा ये बात हम ये भी कर रहे थे कि जैसे आप इतनी सुंदर सुंदर चीज़ें बनाती हैं या आपका समूह बनाता है, तो इसको मार्केटिंग के लिए, मतलब हम बना तो लिए हैं लेकिन इसकी सप्लाई, इसको कहाँ पे सेल करें, बेचें कहाँ, ये भी एक समस्या आती है।
हाँ। हम्म। हम्म।
तो आपका समूह क्या करता है जैसे सप्लाई के संदर्भ में, बेचना है हमको तो?
हमको जैसे बेचना है तो आज के दौर में कंपटीशन का ज़माना चल रहा है, हर बिजनेस एक कंपटीशन हो गया है।
जी।
और हम हमारी कोशिश ये रहती है कि हम सब अपना रॉ मटेरियल जो भी मिलता है, जो भी हमको जैसे अपना सामान सप्लाई करनी है तो हम मार्केट में ना दे के महिला एवं बाल विकास से वहाँ से होता है सामूहिक विवाह, निर्धन कन्या विवाह,
हम्म। जी जी। जी बिल्कुल बिल्कुल।
तो हम अपने ज़िलों में भी देते हैं और दूसरे ज़िलों से भी हमको कहीं वहाँ से काम मिलता है, हज़ारों की तादाद में मिला तो भी हम वहाँ भी देते हैं, उससे आय का हमारा इनकम बन जाता है।
हम्म हम्म। हम्म। क्या बात है। हम्म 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 हम्म।
और जो क्या कहते हैं, जैसे कि मारवाड़ी शादियों में होती है, उन लोग हमको ऑर्डर करते हैं कि हमें सौ पगड़ी चाहिए, दो सौ पगड़ी चाहिए, तो हम किराए से पगड़ी उनको उपलब्ध करा देते हैं।
हम्म हम्म। जी। वाह, क्या बात है।
और कोशिश हमारी भरपूर ये रहती है कि महिला एवं बाल विकास से वहाँ से हर साल को हमको मिलता रहे काम, या हम प्रयास करते रहते हैं।
हम्म हम्म।
पर अब पहले एक टेंडर नहीं होता था तो हमको काम मिल जाता था, अब हर चीज़ में टेंडर और बहुत सारी फॉर्मेलिटी मांगती है, जिससे थोड़ा सा हमारे कार्य में बहुत फ़र्क पड़ा है।
जी जी। हम्म हम्म हम्म। अच्छा।
तो हम चाहते हैं कि हमारे महिला बाल विकास से भी हमको हमेशा काम मिलता रहे और हम चाहते हैं हम पूरे ज़िलों में सप्लाई करें।
जी।
और शासन की योजना के अंतर्गत जो भी आते हैं कि आप समूह को ऐसा ऐसा प्रेरित कीजिए, यहाँ ये करने के लिए बोलिए, तो मैं चाहती हूँ हमारे जो भी श्रोतागण हैं और हमारे जितने भी भाई बहन हैं और वो सबको मैं यही एक बात कहना चाहूँगी कि वो हमें ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करें। और दूसरा, हमारी जो एक बहुत ही सोच है, सपना है कि हम अपने ज़िलों में और दूसरों ज़िलों में जो सप्लाई कर रहे हैं, तो हम चाहते हैं कि पूरे जगह, पूरे ऑल इंडिया में हम सप्लाई करें।
वाह, क्या बात।
और हम बिलासपुर में हमारा, हमको गवर्नमेंट के तहत जो भी नियम से होता है तो हमें जगह पास कहीं से भी हमें मिले सरकार की योजना के अंतर्गत।
जी हाँ, जी हाँ। हम्म हम्म हम्म।
और हम वही इच्छुक करते हैं कि हमें अनुदान राशि प्राप्त हो, जिस अनुदान राशि से अपना कार्य को बढ़ाएँ। हमारे साथ जितने जुड़े हुए लोग हैं, आज 20 हैं, तो मैं चाहती हूँ 20 की जगह 20 लाख 20 करोड़ तक पहुँचे।
200 हो जाए, 20 करोड़ हो जाए, क्या बात है।
इतनी जनसंख्या है जो गरीबी हालात से लड़ रहे हैं और उन सबको हम प्रेरित करें और आगे बढ़ाएं और इस कार्य में अपने को सीधा उनको ले जाना है।
हम्म हम्म। वो वाह, क्या बात है। मतलब ये है कि एक से हाँ, नहीं नहीं, बहुत अच्छी सोच है और आप जो प्रयास कर रही हैं वो वंदनीय है, अभिनंदनीय है और अनुकरणीय भी है, है ना।
ये हमारी सोच है सर।
अ, दूसरी बात हम ये पूछ रहे थे प्रतिभा जी कि ये तो हो गई मार्केटिंग की बात कि अच्छा, इसी में हम एक और छोटा सा सवाल जोड़ रहे थे कि जैसे मेले लगते हैं, जो स्टॉल वगैरह लगते हैं, तो उसमें आप लोगों की सहभागिता कैसी रहती है?
जी जी।
क्या हमको आसानी से स्टॉल मिल जाते हैं या फिर जद्दोजहद के बाद मिलता है, इस टाइप का?
हम्म हम्म। जी जी।
क्योंकि आपका समूह है, आपको सबको लेके चलना है, तो वहाँ क्या महसूस करती हैं?
जी हाँ। हाँ। सबसे बड़ा तो हमें ऑफिस में वहाँ बिलासपुर से रजिस्ट्रेशन है हमारा, तो डीसीएच के माध्यम से हमें भेजा जाता है शिल्पियों को।
जी। हम्म, डीसीएच मतलब?
डीसीएच एक होता है अपना सेंट्रल गवर्नमेंट स्टेट गवर्नमेंट का प्रोग्राम।
अच्छा।
अभी जैसे अपन लोग आए तो वो सेंट्रल गवर्नमेंट था डीसीएच प्रोग्राम, और अब स्टेट गवर्नमेंट का होगा जो कि जगार अभी होने वाला है संभवतः रायपुर में, अभी उसकी तारीख फिक्स नहीं हो पाई है, सुनने में आया मुझे।
हम्म हम्म। अच्छा, रायपुर शहर। हम्म। जी जी जी। हाँ हाँ हाँ।
तो हम लोग को हर स्टेट से बुलाते हैं, हर ज़िलों से अलग अलग जगह से आते हैं। तो ऐसे जो कार्य करने वाले जो हैं और स्टॉल लगाने के इच्छुक होते हैं उन सबको बुलाते हैं।
जी जी।
और उसमें एक कोटा होता है, जैसे जाति में भी होता है, एससी कोटा वाले लोगों को भी बुलाते हैं, उनको भी प्राथमिकता मिलती है, वहाँ बुलाते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म हम्म हम्म।
बहुत जगह ऐसे होते हैं कि वैसे लोगों को कोई पूछता ही नहीं है, ये तो छोड़ जाती है।
हम्म हम्म
यहाँ पर बहुत सारी जाति प्रथा भी मैंने देखी है और उसी से मैं बहुत लोगों को पीड़ित होते हुए देखा है।
हम्म हम्म। अच्छा, हम एक और बात पूछना चाह रहे थे आपसे कि जैसे स्टॉल वाली बात चली है और आपने कहा कि महिला स्व सहायता समूह बहुत अच्छा काम कर रहे हैं जहाँ भी हो, लेकिन उसी में एक सवाल ये भी आता है कि कोई महिला के मन में आपके इस विचार को सुन के ये बात आती है कि हमको भी एक महिला स्व सहायता समूह बनाना चाहिए और कुछ करना चाहिए, तो उसके लिए क्या रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया है, वो कहाँ जाएं, क्या करें, कैसे होता है?
जी जी। जी। बिल्कुल। जी जी। हम्म हम्म हम्म। रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया है जो फोरम सोसाइटी से होती है, समिति पंजीयन बोलते हैं।
अच्छा।
अपन महिलाओं को उनको पहले तो एक एक साथ बैठक करते हैं, बुलाते हैं उनको, और बैठाने के बाद अपनी योजनाएं जो हमारे मन में है कि जैसे कि हम पगड़ी बना रहे हैं और पगड़ी बना रहे हैं तो उसको हम चाहते हैं कि अपना अ, महिला एवं बाल विकास को जो हम चाहते हैं कि हमारे जो भी शासन की योजना के अंतर्गत जो हो रहा है तो अपन ऐसे जगह में सप्लाई करें।
हम्म। हम्म हम्म।
तो हम हर उन महिलाओं को, अपने जो महिलाएं जुड़ी हुई हैं उनको प्रेरित करते हैं।
हम्म।
अगर आप धान का काम जानती हैं तो आप धान को उसमें कैसे सजा के करनी है, आप उस चीज़ के लिए करिए। ऐसा करके हम सब यानी कि आठ दस प्रकार अपनी अपनी सोच मत अनुसार ये काम करते हैं। उसके बाद फिर अपन एक फाइनल बनाते हैं कि हाँ हमको अब ये इस चीज़ में रजिस्ट्रेशन करवानी है कि हम चाहते हैं गवर्नमेंट को सप्लाई करते रहें, आय को उससे भी हमको इनकम मिलता रहे।
हम्म हम्म।
फिर उसके बाद अपन फोरम सोसाइटी जाते हैं। अपन पहले शुरुआत में समिति पंजीयन,
ये फोरम सोसाइटी जो होती है कहाँ पे होती है?
ये अपने बिलासपुर में हर जिलों में है।
अच्छा अच्छा।
हाँ, वहाँ पंजीकृत होती है, बिना पंजीकृत हुए इसकी कोई मान्य नहीं होती समूह की।
अच्छा। हम्म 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 हम्म।
हाँ।
अच्छा, इसमें पढ़े लिखे जो लड़कियां हैं, पढ़ी लिखी जो होती हैं, उनके लिए कुछ विशेष वरीयता होती है, ऐसा कुछ है?
हाँ, पढ़ी लिखी है, उनको भी यानी कि है, वो चाहे तो स्व सहायता समूह के अलावा एनजीओ के लिए भी वो लोग अपनी एक यूनिटी बना सकते हैं।
हम्म। हम्म। अच्छा।
और एन एनजीओ जो भी होता है कार्य, वो भी बहुत अच्छा होता है। गवर्नमेंट से भी बहुत सारी आती योजनाएं, उसमें तीन साल तक पूरा अपने को उन, उनको बताना पड़ता है। बस वैसे मैं इसमें भी होता है स्व सहायता समूह में।
अच्छा, आपको कुछ अवार्ड वगैरह मिले हैं उत्कृष्ट कार्य के लिए?
हाँ सर, मैं थोड़ा मोड़ा गा भी लेती हूँ, लिखती भी हूँ और अपना ये जो है इस कार्य के लिए भी पुरस्कार मिला है मुझे।
हम्म हम्म। अच्छा। इस कार्य के लिए जिस हाँ, आपको पुरस्कार वगैरह मिले हैं?
बाबू जगजीवन राम कला साहित्य अकादमी दिल्ली से पुरस्कृत हुई हूँ महिला दिवस पर।
हम्म। अच्छा।
और महासमुंद से भी हूँ, बिलासा कला मंच से भी जुड़ी हूँ और वहाँ से भी मुझे तो होते रहता है, जो भी साहित्यिक प्रोग्राम होते हैं मैं वहाँ जाती भी रहती हूँ।
हम्म हम्म।
और ऐसी छोटी छोटी जगह में जहाँ भी होता है मैं बिल्कुल वहाँ से पुरस्कृत भी हुई, मेरे पास प्रमाण पत्र भी है बहुत सारे।
अच्छा। हम्म हम्म हम्म।
हाँ।
आ, प्रतिभा सागर जी, आप स्टूडियो में आई और महिलाओं को उद्यमी बनने के लिए, उद्योग लगाने के लिए आप जिस ढंग से प्रेरित करी, उम्मीद है कि महिलाएं आपके विचार को सुनकर, आपके कार्यों से प्रसन्न होकर स्वप्रेरणा से आगे बढ़ेंगी।
जी जी। बिल्कुल।
आपने कीमती समय निकालकर स्टूडियो को भी समय दिया, हमें समय दिया, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।
नमस्कार।
दर्शकों, अभी आप मुखातिब हो रहे थे प्रतिभा आरती महिला स्व सहायता समूह बिलासपुर की प्रमुख प्रतिभा सागर से। इन्होंने बताया कि राहें अगर आप तय करते हैं और पक्का इरादा है तो आपको कोई डिगा नहीं सकता और आप मंजिल को ज़रूर प्राप्त कर सकते हैं। उद्योग जगत के अगले एपिसोड में किसी ऐसे ही उद्यमी से पुनः आपकी भेंट करवाएंगे। तब तक अपने दोस्त शशांक खरे को दीजिए इजाज़त। नमस्कार।